हम यहां ओन्हिए हैं आज हर्याना के सीम नेकह ड़के कश्मीर से लड़की ला पाएंगे कि इतना मज़दार है सोचिये अपनी लड़की को पेट में मार देंगे और अपने लड़कों के लिए लड़की कस्मीर से लेकर के आएंगे हर्याना एक ऐसा स्टेट है जहां सबसे ज़्यादा भुरुन हत्या होती है पेट में बच्चियों को मार दिया जाता है और उसे स्टेट में जब आप घूमेंगे तो हर दिवार पे हर ट्रक के पीछे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का स्लोगन लिखा रहता है और वहाँ पे जो रेशियो है मेल और फिमेल का वो देश में सबसे ज़्यादा खड़ाब है और उस देश के सियम ये कह रहे हैं कि लड़की कस्मीर से लगर के आएंगे हमारे राज बिहार के डिवटी सियम ने कहा कि अब बिहारियों को कस्मीर में काम मिलेगा बताईए इनको देख करके सर्म सर्मा जाएगा अगर इनको देख ले सर्म तो रास्ता बदल ले इनको देख करके आप किसी स्टेट के डिवटी सियम है आपकी रिस्पॉंसलिटी है कि आपके स्टेट के यूथ माइगरेट करके दूसरे स्टेट में ना काम करने के लिए जाए ऐसा वर्किंग कंडिशन आप पैदा कर सेके कैसे सवालों को डाइवर्ट किया जा रहा है और यूथ यूथ प्रोपगेंडा का सिकार है टिक टॉक बीडियो बना रहा है फेस्बूक वाटसेप ट्विटर इंस्टाग्राम तमाम तरीके की चीजे हैं कम्मुनिकेशन इतना फास्ट हो चुका है हर चीज का इंफॉर्मेशन आपके पास पहुँच रहा है फिर भी आप ये नहीं समझ पा रहे हैं कि आपके जीवन के मूल सवाल क्या है मेरे जीवन का मूल सवाल ये है कि जब मैं पैदा हुआ कुछ दिनों के बाद जब हमारा इंट्रेस्ट डेवलप हुआ चुनना है और उस कैरियर में अगर हमने क्वालिटी अपने भीतर पैदा की है मान लिजे कि मैंने ये कैरियर चुना कि मैं गिटार बजाओंगा अगर मैं एक अच्छा गिटारिस्ट बन गया हूँ तो मुझे बटा और गिटारिस्ट सोसल एक्सेप्टेंस मिले हर कोई हर काम तो नहीं करता है यहां जो आप सब लोग बैठे हुए हैं आप में से किसी ने भी मोबाइल नहीं बनाया होगा मोबाइल को तो कोई और बना रहा है लेकिन आप भी तो कुछ कर रहे होंगे किसान आनाज पैदा करता है इंजिनियर इंजिनिर इंजिनिरिंग टूल बनाता है मजदूर मजदूरी करता है सफाई कर्मचारी सफाई करते है कोई खाना बनाता है कोई खाना पहुँचाता है कोई खाना उगाता है इसी तरह से तो सोसाइटी चलती है लेकिन कौन क्या करेगा ये चुनने का अधिकार उसको नहीं है पर लिख लेने के बाद मान लिजे कि हम इंजिनियर बने हैं इंजिनियर बनने के बाद हम घर घर घूम करके एकवागाड क्यों बेचेंगे अगर equa guard ही बेचना है तो फिर engineer बनने की क्या जरूरत हैंको समझा दीजे अगर मुझे equa guard बेचना है तो मैं engineering क्यूं करूंगा और अगर मैंने engineering की है तो मुझे equa guard क्यूं बेचना परेगा यह जो situation है इस situation को propaganda के माध्यम से cover up करने की कोशिश की जा रही है नतीजा ये हो रहा है कि citizenship क्या होता है, constitutional right क्या है, democratic process क्या होता है उन तमाम चीजों के बारे में eject information हमारे पास नहीं है democracy का मतलब majoritarian state नहीं होता है democracy का मतलब कि जिसकी संख्या जादा होगी वो बात सही होगी ये democracy नहीं होता है democracy का मतलब ये होता है, कि जो minority views हैं, जो कम लोग हैं, जो उनका identity है, जो उनका expression है उसको भी space मिलेगा, ये democratic होने का मतलब होता है democracy और constitution की अगर हम बात करते हैं, तो सरकार का काम यदि कानून पास करना है तो बिपक्ष का काम उस कानून का बिरोध करना है, ये कैसे हो गया इस देश में, कि सरकार के किसी भी policy का, अगर opposition बिरोध करती है, तो उसको immediately पाकिस्तानी कह दिया जाता है बताईए, MP बने हैं हिंदुस्तान में, वोट दिये हैं हिंदुस्तान में, बैठे हुए हैं हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में, और सरकार का बिरोध करने के लिए ही वहाँ पे बैठे हुए हैं चुने हुए विपक्ष है देश के लोगों ने वोट दे करके विपक्ष के रूप में चुना है और तब यदि सरकार की आलोचना करें तो पाकिस्तानी कह दिया जाता है इस तरीके का picture इस तरीके का meme बनाया जाता है कि सरकार के समर्थक कहते हैं कि पाकिस्तान भी दुखी है 370 हटने से और भारत का विपक्ष भी दुखी है आप कैसा लोग तांतरिक प्रोसेस तयार कर रहे हैं कभी आप भी तो विपक्ष में बैठेंगे और कभी आप भी विपक्ष में थे मान लीजिए कि लोग तांत्रिक प्रकिरिया में डेमोक्रेटिक प्रोसेस में यही परिपाटी बन जाए तब तो डेमोक्रेशी तो बचेगी ही नहीं तब तो और्थिरिटेरियन एस्टेट बन जाएगा कुछ दिनों के बाद जो है यहाँ पे डिमोक्रेसी नहीं डिक्टिटोरियल जो है इस्टेब्लिश्मेंट आ जाएगा जो लोग देश भक्ती के नाम पे सरकार की अंध भक्ती कर रहे हैं दरसल वो चाहे अंचाहे देश बिरोधी काम कर रहे हैं अगर आपको देश से प्यार है तो आप कमजोर से सवाल मत पूछिए ताकतवर से सवाल पूछिए डिमोक्रेटिक होने का मतलब विपक्ष से सवाल पूछना नहीं होता है डिमोक्रेटिक होने का मतलब सरकार से सवाल पूछना होता है अगर देश के लोग देश की majority विपक्ष के पास होती तब वो विपक्ष में क्यों होता तब तो उसकी सरकार होती न आपको लोगों ने समर्थन किया है लोगों ने और उनको वोट दे दिया है वोट देने के बाद अब उनकी भक्ती करना बंग कर दीजिए उनसे सबाल पूछना, शुरू कीजिए, लेकिन यह जो process है, यह process सबसे पहले हमको कहां सिखाया जाएगा, यह process सबसे पहले हमको हमारे घर में सिखाया जाएगा ना, हमारी family में सिखाया जाएगा ना, family के बाद हमको हमारी society में सिखाया जाएगा ना, हमारे educational institute में हमको बताय जाएगा ना हमारे ओफिस में हमको सिखाया जाएगा ना और आप हमको बता दीजिए कितने लोग अपने घर में डिमोक्रिटिक हैं कितने लोग अपने ओफिस में डिमोक्रिटिक हैं कितने लोग जब बस में चलते हैं ट्रेन में चलते हैं मेट्रों में चलते हैं सरकों पे च कैसे हो जाएगा बाप से सवाल पूछने का अधिकार यदि बेटा को नहीं है कि पत्म को नहीं है और जो सवाल पुछने का अधिकार यदि परोशी को नहीं है जब सोसाइटी डेमोक्रेटिक नहीं है तो एस्टेट कैसे डेमोक्रेटिक हो जाएगा खूब अच्छा कॉंस्टिचुशन लिख दीजिए अच्छी अच्छी बातें उसमें लिख दीजिए सोसलिस्ट, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, शेकुलर सब लिख दीजिए ये सब किताबी बातें होंगी किताब में ही लिखा रह जाएगा और मैंने अपना उदारन आपको इसलिए प्रस्तूत किया कि हमारे साथ जो हो रहा है वो कोई exclusive बात नहीं है इस देश के हजारों, लाखों, करोरों नौजवान के साथ यही हुआ है कि उसके जीवन में क्या होगा ये उसके हाथ में नहीं है और जीवन भर अगर वो undemocratic practice और behavior का सिकार रहा है तो जब वो position में आएगा तो वो कैसे democratic बन जाएगा इस बात को हम लोगों को गंभीरता से विचार करना चाहिए और इस लिहाज से मैं आपको कहता हूँ कि आज का youth misinformation का सिकार है आज का youth propaganda का सिकार है आज का youth undemocratic process और behavior का सिकार है लेकिन आज के youth के पास information की accessibility है आज के youth के survival के लिए democracy के अलावे और दूसरा कोई alternative नहीं है और आज का youth rational और logical भी बन सकता है अगर उस process आने के लिए तयार हो तब इसी लिए इस house में मैं ये propose करना चाहता हूँ सबसे पहली बात तो बिलकुल hopeless नहीं होना है hopeless इसलिए नहीं होना है कि आज जो situation create हुआ है इसके लिए past responsible है इसके लिए history responsible है और आज जो हम behave करेंगे उसी से हमारा future decide होगा इसलिए मैं तो कई बार भाजपा को और इस सरकार को मनी मन बधाई देता हूँ वो इसलिए कि भाजपा यदी नहीं आती तो इस देश में secularism का असली मतलब क्या होता है वो हमारे generation को पता नहीं चल पाता भाजपा यदी नहीं आती तो क्यू भारत जैसे देश के लिए जहां इतनी ज़्यादा diversity है उसमें democracy का क्या value है ये लोगों को समझ में नहीं आ पाता भाजपा यदी नहीं आती तो इस देश में बहुत सारे सवाल आज भी political question नहीं बन पाते कम से कम इस दवाव में ही सही लोग अब राजे राजवारे दिखाने वाले हेलिकॉप्टर से उरने वाले और कभी जनता के बीच नहीं जाने वाले नेताओं का हकीकत तो जानने लगे हैं न बरना इसे कैसे हुआ आप मुझे बता दीजिए कि emergency impose करने के बाद एक बार के लिए स्रीमती इंद्रा गांधी जी हारी और अगली बार thumbing majority से वो जीत करके आ गई कैसे इसे संभव हुआ असल बात ये है कि जब तक social institutes democratic नहीं होंगे जब तक family के अंदर democratic practice और behavior को ensure नहीं किया जाएगा जब तक दूसरे जो हमारे institutions हैं उसको हम democratic बनाने का प्रियास नहीं करेंगे वहाँ हम scientific temper logical understanding rationality इन तमाम चीजों को spread नहीं करेंगे तब तक एक progressive democratic जो equality, socialism और secularism में behave करता हो ऐसी society और state का निर्मान करने में ऐसे problem आते रहेंगे इसलिए hopeless होने का कोई जरूरत नहीं है क्योंकि logically एक बात सोच करके हम को बताएगे है कि हम कुछ नहीं करें हाथ पे हाथ धर के बैठे रहें फिर भी या जो बाहर बारिश हो रही है यह नहीं रुकेगी रुकेगी ना एक दिन बारिश रुक जाएगी ठंदा आ जाएगा फिर ठंदा भी हमेशा के लिए नहीं रहेगा फिर गर्मी आ जाएगी फिर गर्मी नहीं रहेगा फिर बारिश शुरू हो जाएगी अगर हम थोरा सा भी historical process को समझते हैं तो हमको बिल्कुल निरास नहीं होना चाहिए हमारे साथ जो आज हो रहा है उसके लिए past responsible है और आज जो हम करेंगे उससे ही हमारा future safe लेगा उसी से हमारा future decide होगा और इस बात से मैं तो अपने आपको बहुत ही भागवाग तो नहीं मानता लेकिन फिर भी सोभागिसाली समझता हूँ कि नब्बे के बाद जो लोग पैदा हुए है असल में वो इस दौर में पैदा हुए है जैसे यूरोप में industrial revolution हुआ था उस वक्त की जो generation ने एक fast historical process को होते हुए देखा change को होते हुए देखा वो witness करने का मौका हम लोगों को मिला है कि नब्बे में बहुत सारी चीज़ें हम लोग होते हुए देखे जो एक welfare state था उस welfare state की जो कमी कमजोरी थी welfare state को जो करने वाले लोग थे welfare के नाम पे किस तरीके से समाज का welfare करने की बज़ाए उन्होंने अपने अपने परिवार का welfare किया इस तरीके का political class पैदा हुआ scientific technological revolution के चलते बरी बरी मसीनों की जगा हाथ में छोटे छोटे मोबाईल और छोटा छोटा computer बन करके तयार हो गया cultural जो changes हुए वो और ज़्यादा तेज हो गया क्योंकि अमेरिका में लोग कैसे खाते हैं या आप अमेरिका जाये बिना mangaloo room में बैठ करके देख सकते हैं तभी तो आप KFC का chicken खा रहे हैं chicken तो आप पहले भी खा रहे थे मुगलाई chicken होता था उसमें मुर्ग मसलम होता था लेकिन अभी आप जो है basket chicken खाते हैं अभी एक नया तरह का chicken है तो एक cultural exchange का process अपने आप में तेज हुआ है बिहार में कोई घटना घटी है immediately जो है उसका ख़वर bangalore पहुंच जाता है और bangalore की ख़वर की घटना तुरंद बिहार पहुंच जाती है तो हम लोग एक ऐसे दौर में पैदा हुए है जहां changes को हम लोग बहुत rapidly होते हुए देख रहे हैं और मैं समझता हूँ कि इस change में हमारी जो भूमी का है वो यह है कि हमारा जो historical root है उस historical root को हम पकर करके रखें और historical root में हमारे survival के लिए जो political system सबसे ज़्यादा suitable है वो है democracy इसलिए democracy के पक्ष में youth को trend करने के लिए हमको सरकार पांच साल में बनेगी बदलेगी उसका इंतजार नहीं करना चाहिए अपने आस पास लोगों को हमको democratically train करने की कोशिश करना चाहिए उनके भीतर scientific temper को develop करने का प्रियास करना चाहिए उनको logical और rational बनाने का प्रियास करना चाहिए और मैं आपको आस्वस्त कराना चाहता हूँ मैं यही propose कर रहा था कि कुछ भी हो जाए पात साल दस साल के लिए कोई भी आ जाए भाईयों बहनों कहकर के वो कितना भी आपको गुमराह करने की कोशिश कर ले इस देश में democracy का कोई विकल्प नहीं है democracy थी democracy है और democracy रहेगी